हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब। सीयूईटी का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है और इतने में आप लोगों को इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आने वाला टाइम बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल है, तो हमें एक भी डेट मिस नहीं करनी है। तो अपकमिंग थ्री इंपॉर्टेंट इवेंट्स मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ जो आप लोगों को ध्यान में रखने हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट इवेंट ये है कि आप लोगों का जो एग्जामिनेशन सिटी सेंटर है वो चौदह मई को रिलीज़ करा जाएगा। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट यही सोच रहे हैं कि एडमिट कार्ड कब आएगा, एडमिट कार्ड कब आएगा। तो एडमिट कार्ड के लिए भी क्लैरिफिकेशन नोटिस में हमें पहले ही मिल चुका था कि तीन दिन पहले एग्जाम से आपको दिया जाएगा। दैनिक जागरण में अभी एक अपडेट आई है कि आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है सत्रह से अट्ठारह मई के बीच में रिलीज कर दिया जाएगा और ये करा जा सकता है, डेट्स टेंटेटिव होती है, लेकिन सत्रह से अट्ठारह के बीच में ही आप लोगों को पता चल जाएगा कि किस स्टूडेंट का एग्जाम इक्कीस तारीख को पड़ रहा है। और उसी तरीके से हर दिन पता चलता रहेगा स्टूडेंट को कि उसका एग्जाम किस दिन पड़ने वाला है, क्योंकि सभी के एग्जाम डिफरेंट डिफरेंट डेज में होने वाले हैं। इक्कीस से लेके तीस मई तक की डेट दी गई है, यानी कि सबका एग्जाम एक दिन तो नहीं होने वाला। तो जिस स्टूडेंट का एग्जाम होगा तेईस तारीख को उसको मिलेगा एडमिट कार्ड बीस तारीख को, जिसका एग्जाम होगा पच्चीस तारीख को उसको मिलेगा एडमिट कार्ड बाईस तारीख को। तो इस तरीके से आप लोगों को आपका एडमिट कार्ड मिलने वाला है। दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट ये है आप लोगों के लिए कि आप लोगों का जो, अ, सी एस ए एस का पोर्टल है वो ओपन होने वाला है बीस मई को, जिसके लिए पंद्रह मई तक आप लोगों को लास्ट डेट दी गई है अपने डॉक्यूमेंट्स का अरेंजमेंट करने के लिए। तो ये जो डेट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी को टारगेट कर रहे हो तो मेक श्योर कि पंद्रह मई से पहले पहले अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको दिख रहे हैं इनको अरेंज कर लें। S C, S T, O B C, non creamy layer, E W S, minority, ये सभी सर्टिफिकेट्स आपको पंद्रह मई से पहले पहले रेडी कर लेने हैं, क्योंकि बीस मई को आप लोगों का सी एस एस का पोर्टल ओपन होगा और उस टाइम पे आपने ये सब चीज़ें नहीं दी तो आप लोगों एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सीयूईटी की लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल के साथ बने रहिए। एडमिट कार्ड की जैसी अपडेट आती है मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करता हूँ। और till then bye bye, take care, thank you so much.